नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जीतू और मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Jitu revolutionary farmer में। तो हरियाणा पशुधन, तो हरियाणा की जो पर्यायवाची जो एक शब्द बन चुका है Murrah पशुधन, हरियाणा का नाम लिया जाए और पशुधन में अगर Murrah की बात न की जाए ये हो नहीं सकता। तो यहाँ पर जो Murrah पशुधन आप देख पा रहे हैं, गांव Dighal जो कि डिस्ट्रिक्ट Rohtak के अंतर्गत आता है, Rohtak, हाँ Rohtak के अंतर्गत आता है। और यहाँ पर बिल्कुल टोल टैक्स के पास, जैसे ही आप Rohtak से रेवाड़ी के लिए, Rohtak से आप झज्जर के लिए निकलेंगे तो टोल टैक्स के पास आपको दो हम शकल कोठियाँ दिखाई देंगी, सटीक है। तो उनमें से ये देखें, एक जो उनके मालिक हैं, तो वैसे तो आपको कालू कह करके पुकारा जाता है, लेकिन शुभ नाम बताएं अपना आप।
शुभ नाम तो मेरा वीरेंद्र पर कालू तो जाना सब।
कालू के नाम से ही आपको पशुपालक या किसान या जो आपकी सामाजिक उठ बैठ है वो जानते हैं। तो यहाँ पर ये जो Murrah का पशुधन देखने को मिल रहा है, जवान Murrah का पशुधन है, चेहरा मोरा, ये देखें आप, एक बार मेरी तरफ चेहरा करें, ये देखें आप, मासूम चेहरा, सींगों की बनावट और नाक, कान, ये पत्ता नुमा कान, ये देखें पीपल के पत्ते की तरह चोंच लिए हुए। तो कौन से ब्यांत में है ये आपका Murrah पशु?
दूसरा ब्याह है जी, दूसरे ब्याह में।
दूसरे ब्यांत में, दूसरे ब्यांत है ये है, डेढ़ साल से आपके पास है।
ये मेरे पास डेढ़ साल।
इस बार मेल काफ को जन्म दिया, फीमेल को?
मेल
मेल को, ठीक है। किसका बेटा है? फादर साइड।
बेटा तो भाई है तो टिक्का भूल गए उसका।
अच्छा टीका, टीका, इतनी अच्छा Murrah पशुधन रखते हैं और टीका भूल जाते हो। ठीक है, ले चलें, इधर ले आए। तो गांव सिंगवा खास से ही सुंदर जो नाई हैं उनको यहाँ पर देख सकते हैं। पशुधन की जो साजो सिंगार ये करते हैं, कटिंग ये जो करते हैं, उनके लिए काफ़ी मशहूर हैं। और यहीं पर सिंगवा खास गांव से अजय लंबरदार भी यहाँ पर इस Murrah पशुधन को देखने के लिए आए हुए हैं। इधर ले जाएं एक बार, इधर ले जाएं, कहाँ पर हैं? हाथ हिला करके अभिनंदन करें। बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। ठीक है, बस धीरे चलाएं, धीरे। ये देखें पीछे से जो इसकी पोजीशन है वो मैं ज़रूर यहाँ पर एक बार आपको दिखाना चाहूँगा। और पूरे लान पान, पूरी हाइट की, बॉडी वेट की ये भैंस है। रोकें एक बार, रोकें। ये देखें आप, मोटे और मजबूत थन, थनों के बीच में जो गैप हमें देखने को मिल रहा है, और अडर, ये देखें मूत्र मार्ग के तुरंत बाद से। और जैसा कि बताया गया है कि सेकंड टाइमर है, तो अभी आशाएं काफ़ी हैं कि अगले जो ब्यांतों में, फर्स्ट में आगे आ जाओ। तो आपने जो जानकारी दी है, पहले ब्यांत में क्या कुछ दूध उत्पादन क्षमता देखने को मिली?
बीस किलो दूध दे रखे, बीस किलो दे रखे, काटा तोल के ले रखे।
20 किलो। 20 किलो तो बहुत होती है।
हाँ
आज कितनी भैंसें ऐसी हैं हरियाणा में जो खार की 20 लीटर दे देती हैं?
हरियाणा में थोड़ी है इसमें जान।
थोड़ी है, हैं?
हाँ गणी चूड़ी में ऐसे।
गिनी चुनी है। ये देखें तो उनमें से एक यहाँ पर आज हमें आ, जो वीडियो में देखने को मिल रही है काफ़ी अच्छी। ये देखें अगले थन बिल्कुल सटीक और पिछले थन मोटे और मजबूत है। उधर घुमाएं एक बार भाई, बहुत बढ़िया। विरले ही इस तरह का Murrah पशुधन फील्ड में हमें देखने को मिलता है। लंबाई आप देखें, हाइट देखें, आ, ये देखें, और सेवा काफ़ी अच्छी की गई है। रोकें रोकें एक बार, रोकें, बहुत बढ़िया। ये देखें आप, मेरे हाथ से आप अनुमान लीजिए कि आ, लंबी चौड़ी ये Murrah का भैंस है। ले आए, उधर ले जाओ, ए, बस रोक लो। तो यहाँ पर देखें कच्चे की व्यवस्था भी Murrah पशुधन के लिए की गई है और जो कालू सर हैं गांव Dighal से, Murrah पशुधन में काफ़ी जाने माने चेहरे हैं, काफ़ी जाने माने चेहरे हैं, जो अच्छे ब्रीडर हैं, अच्छे Murrah के पशुपालक हैं या अच्छे जो Murrah को खरीद फरोख्त करते हैं, उन्होंने कालू Dighal का नाम जरूर सुना होगा। तो ये देखें काफ़ी अच्छा Murrah का पशु भाई, बहुत बढ़िया। तो एक बार फीता ले जाएं और फटाफट इसकी क्या कुछ हाइट है, क्या लंबाई है, क्या पुट्ठे की चौड़ाई है, उसका अनुमान और मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको ज़रूर दिखाना चाहूँगा। पक्के में ले आओ, ले आओ, ले आओ। तो देखें Murrah भैंस वंश का इस तरह का जो जवान पशुधन वो काफ़ी कम फील्ड में देखने को मिलता है। हर चीज़ इसकी परमात्मा के द्वारा तराशी गई है। ये देखें आप भाई, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हाँ ठीक है, बहुत बढ़िया, सटीक हाइट वेट लंबाई ऊंचाई का एक यहाँ पर आपको अंदाजा जरूर दिया जाएगा। नीचे से ऊपर लाएं, नीचे से ऊपर पे, हाँ चप्पल से दबाएं भाई, बहुत बढ़िया, चप्पल के नीचे दबाएं। ये देखें बिल्कुल नीचे से शुरू किया गया है और डंडे तक है, बहुत बढ़िया। बस ना कोई बात नहीं, ओके है, ओके है। तो ना वहीं रोको, मैं पास आऊंगा, रीडिंग दिखाएंगे, रोको उसको। हाँ नीचे आप पकड़ के रखें, ठीक है। ये देखें उंगली से दबा लें वहां पर डंडे के पास, और ये देखें तकरीबन पाँच फीट और आ, आ, पाँच फीट, अरे पाँच फीट कहाँ पूरा होगा इसका, पाँच फीट और तकरीबन पाँच इंच।
पाँच फीट
ये देखें, एक सेकंड एक सेकंड, एक, वहीं रोक के रखें, वहीं रोक के रखें, आ, एक सेकंड। ये देखें, बिल्कुल नीचे से शुरुआत की गई है, किसी तरह की कोई चीटिंग नहीं है। ये देखें आप, नीचे से लगाया गया है और ये
अच्छा नहीं बुला ले सुंदर लाता
पाँच फुट एक इंच।
ठीक है, बहुत बढ़िया।
एक सेकंड भाई साहब।
हाँ जी, पिछले पुट्ठे की एक बार हाइट का अनुमान और यहाँ पर देते हुए नीचे लगाएं, पहले नीचे का हिस्सा दिखाएं। यस, ठीक है, एक दो तीन अप, ठीक है। ये है पुट्ठे की जो है तकरीबन पाँच फुट छः या सात इंच के आसपास, ठीक है, बहुत बढ़िया। और एक चौड़ाई और दिखाएं,
देखा भाई लंबाई भी चौड़ाई भी देखा।
चौड़ाई चौड़ाई और दिखाएं पुट्ठे की।
बड़ी सुनू ला ले नहीं
ये देखें आप, बस उंगली लगा लो वहां पर।
बड़ा है भाई। और
हाँ, ये है बत्तीस इंच के आसपास।
बत्तीस इंच।
ये देखें आप, बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस और बारह तीन छत्तीस, तीन फुट से चार इंच कम। बहुत बढ़िया भाई। और इस बार इसने एक शुद्ध Murrah नस्ल के मेल काफ को जन्म दिया है, गहरे काले रंग में। इसको आप यहाँ पर देख सकते हैं। और टिट्स मैं एक बार ज़रूर दिखाना चाहूँगा, ये देखें आप, ये देखें आप। और भारी भरकम अडर, मुठिया थन में इसे ज़रूर कहूँगा, ये देखें आप। और ये देखें, चार अंगुल, चार अंगुल और दो अंगुल, तकरीबन तकरीबन दस अंगुल के आसपास आगे का फोर अडर जो है, ये देखें आप। और ये थन और पिछला थन, ये देखें आप। शालीनता काफ़ी अच्छी देखने को मिली। किसी भी तरह हाथ लगाएं तो झिझकने का, कूदने का, नाचने का ये स्वभाव नहीं देखने को मिला। थोड़ा सा आगे और चलाएं, पीछे से रियर अडर जो है वो भी मैं इसका ज़रूर आपको दिखाना चाहूँगा। तो फर्स्ट Lactation में बीस लीटर दूध उत्पादन क्षमता इस Murrah पशुधन ने दिखाया था। तो इस बार बटाला कंपटीशन तो कैंसिल हो गया, नहीं तो लेके जाते वहाँ पर, लेके जाते भाई, बहुत बढ़िया।
हाँ लेके जाएंगे
तो कोई आपसे संपर्क करना चाहे तो कॉन्टैक्ट नंबर,
तो संपर्क मन्ना देख पड़ का मेरे कन्ना ने खा ले तूने देखा ले संपर्क संपर्क रहा
अच्छा अच्छा, कॉन्टैक्ट नंबर देने से यहाँ पर मना किया है, सेल के लिए तो होगी नहीं।
ये मेरा दे दे।
अच्छा अच्छा भाई, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
तू बा दे दे भाई
दे दे।
तो, तो ठीक है, बहुत बढ़िया। संपर्क सूत्र बताओ।
ए भाई साहब मेरा नाम सुंदर सिंह, गांव सिंह खास, डिस्ट्रिक्ट हिसार, सुंदर सिंह नाई।
हाँ, गांव सिंह वाखास, ठीक है, हाँ जी हाँ जी,
मेरा फोन नंबर है चौरानवे छः सौ तिरासी साठ तीन सौ साठ तीन सौ ग्यारह।
चौरानवे छः सौ तिरासी साठ तीन सौ ग्यारह, ठीक है। ले जाएं भैंस को, ले जाएं अंदर और पिला दें दूध। ये देखें, ले जाओ, ले जाओ अंदर। ठीक है, ठीक है। तो ब्याए हुए अभी कुछ ही घंटे हुए हैं, तो अंदर इसको ले जाते हुए ये देखें भाई, बहुत बढ़िया, ले जाएं। तो कच्चे की व्यवस्था जो पशुपालक हैं वो ज़रूर अपने पशुधन के लिए करें, क्योंकि इस तरह का जो पशुधन है जिसकी दूध उत्पादन क्षमता काफ़ी श्रेष्ठ है, वो कई बार उसका जो थन है वो पक्के पर दबाव मान जाता है। ठीक है, ये देखें, अक्सर जो हमारी एक गैर मान्यता है कि ग्रामीण क्षेत्र में कम पढ़े लिखे या फिर जो आ, जो किसान वर्ग हैं वही पशुधन रखते हैं, लेकिन ये यहाँ पर देखिए भव्य इन्होंने अपना जो आवास स्थान है उसका निर्माण किया है। और ये देखें अंदर की जो व्यवस्था है बहुत बढ़िया। Rohtak से जो रेवाड़ी रोड है उस पर जो टोल टैक्स है उसको वहाँ पर देख सकते हैं, टोल टैक्स के बिल्कुल साथ सटे हुए ये देखें। और महानुभाव जो यहाँ पर आए हुए हैं एक बार हाथ हिला करके अभिनंदन जरूर करें। ये देखें पशुधन के काफ़ी शौकीन हैं, समय समय पर जब जहाँ अच्छा पशुधन देखने को मिलता है ज़रूर पहुँचते हैं। और यहाँ पर ये देखें जो एक माना जाता है कि पशुपालन, पशुधन रखना तो गरीब किसान का कार्य है, या ग्रामीण क्षेत्र में जो गरीब किसान हैं या जो कम पढ़े लिखे हैं वो रखते हैं, तो उसके एक गैर मान्यता को मैं यहाँ पर ज़रूर दिखाना चाहूँगा। इस तरफ की व्यवस्था को आप देखें, ये देखें बालू रेत की व्यवस्था वहाँ पर है और
मकान की बना ले।
बना लाए। <laughs> और ये यहाँ पर Murrah पशुधन जिसने अभी एक नवजात मेल काफ को जन्म दिया है, काफ़ी अच्छा Murrah का पशुधन जो देखने को मिला, बहुत बढ़िया। तो ये जो आपने अपना आवास का निर्माण करवाया था, कौन से साल में बनाया था ये?
दो हजार बारह।
2012 में। चल भाई बहुत बढ़िया। दो भाई हो आप?
तीन।
तीन भाई हैं, एक जैसा बनाया है, बिल्कुल एक जैसा बनाया है। ये देखिए भाई बहुत बढ़िया।